Kundli tv के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मैं हूं नरेश कुमार और आप देख रहे हैं Bazar ke Star. अमेरिका में महंगाई चरम पर पहुंची है तो भारत में महंगाई ने ऊपरी स्तरों से लुढ़कना शुरू कर दिया है। इसी बीच 26 और 27 जुलाई की अमेरिका के केंद्रीय बैंक फेडरल रिजर्व की मीटिंग में ब्याज दरों में एक फीसदी वृद्धि की अटकलें हैं, लेकिन इसके बावजूद बाजार का मूड थोड़ा पॉजिटिव नजर आ रहा है। एस्ट्रोसाइकिल को देखें तो यहाँ सूर्य बुध गुरु के नक्षत्र में है और चंद्रमा भी 18 जुलाई को गुरु के नक्षत्र में ही रहेंगे, लिहाजा जबकि शुक्र और शनि जो है वो मंगल के नक्षत्र में है, लिहाजा यहाँ स्थिति थोड़ी सी पॉजिटिव नजर आ रही है। और 29 जुलाई को बुध के उदय होने के बाद स्थिति और सुधरेगी, यानी बाजार अपना न्यूनतम स्तर यानी कि बॉटम देख चुका है और ये निवेश करने का सही समय है। यहाँ सोने में भी निवेश के मौके बन रहे हैं और यहाँ से सोने में निवेश भी भविष्य में अच्छे रिटर्न देकर जाएगा। अगले सप्ताह के Bazar ke Star की बात करने से पहले आइए जानते हैं कि पिछले सप्ताह हमारी गणना कैसी रही है। 11 जुलाई को चंद्रमा के बुध के ज्येष्ठा नक्षत्र में रहने के कारण हमारी गणना बैंकिंग शेयरों में तेजी की थी और इस दिन हमने बाजार में मंदी होने के बावजूद बैंक निफ्टी में तेजी देखी। 12 जुलाई को चंद्रमा केतु के मूला नक्षत्र में रहने के कारण हमारी गणना बाजार में दबा बाजार दबाव में रहने की थी और मेटल शेयरों में तेजी की गणना की थी हमने, और इस दिन हमने बाजार में एक प्रतिशत की गिरावट देखी, जबकि Anchal Ispat, Jindal stainless, Bansal rolling mills, Bloom industry सहित दर्जनों मेटल कंपनियों के शेयर तेजी के साथ बंद हुए। 13 जुलाई को चंद्रमा के शुक्र के पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में रहने के कारण हमारी गणना होटल, लग्जरी और सिनेमा जैसी कंपनियों के शेयरों में अच्छे मूव बनने की थी और इस दिन West Life, Victory hotel, Royal Royal Orchid, Country Club, Jindal hotel और इंडियन होटल जैसी तमाम होटल कंपनियों के शेयरों में शानदार तेजी देखने को मिली। 14 जुलाई को चंद्रमा के सूर्य के उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में रहने के कारण हमारी गणना पीएसयू सेक्टर की कंपनियों में तेजी की थी और इस दिन हमने IOC, Chennai Petro, HPCL, BHEL, Container Corporation of India जैसी सरकारी कंपनियों में तेजी देखी। और 15 जुलाई को चंद्रमा के अपने ही श्रवणा नक्षत्र में रहने के कारण हमारी गणना बाजार में उतार चढ़ाव की थी और इस दिन सेंसेक्स ने 400 अंक का मूव दिखाया और तिरपन हज़ार तीन सौ इकसठ का निचला स्तर छूने के बाद अंत में तिरपन हज़ार सात सौ साठ पर बंद हुआ। आइए अब जानते हैं कि अगले सप्ताह बाजार की चाल कैसी रहेगी। Bazar ke Star में सोमवार को जब बाजार खुलेगा तो चंद्रमा गुरु के पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में रहेंगे, लिहाजा बाजार की शुरुआत तेजी के साथ होगी और बाजार खास तौर पर बैंकिंग शेयरों पर फोकस उसमें बन सकता है। लेकिन साढ़े बारह बजे के बाद चंद्रमा जैसे ही शनि के उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में जाएंगे तो उस समय प्रॉफिट बुकिंग का दौर शुरू हो सकता है, लिहाजा अपनी पोजीशन का दोपहर साढ़े बारह बजे के बाद खास ध्यान रखें। मंगलवार को चंद्रमा बाजार खुलने पर शनि के ही उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में रहेंगे, लिहाजा बाजार में थोड़ी सुस्ती नजर आ सकती है, लेकिन इस दौरान भी मेटल के शेयरों पर फोकस बन सकता है। करीब सवा बारह बजे चंद्रमा बुध के रेवती नक्षत्र में आ जाएंगे और बुध इस समय अस्थिति में चल रहे हैं। इस बीच बैंकिंग और वित्तीय कंपनियों से जुड़े शेयरों में तेजी देखने को मिल सकती है। बुधवार को बाजार खुलते ही चंद्रमा रेवती के नक्षत्र में रहेंगे, लिहाजा बाजार में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है, लेकिन दोपहर एक बजे के बाद चंद्रमा के केतु के अश्विनी नक्षत्र में जाने से प्रॉफिट बुकिंग का दौर शुरू हो सकता है। लेकिन इस दौरान भी आईटी के जो कंपनियों के शेयर हैं उनका रुख पॉजिटिव रहेगा। गुरुवार को बाजार की चाल दोपहर दो बजे तक उतार चढ़ाव वाली रहेगी और आईटी कंपनियों के शेयरों में फोकस बनेगा, लेकिन दो बजे के बाद बाजार का मूड बदलेगा और थोड़ी खरीदारी देखने को मिल सकती है।
दो बजे के बाद लग्जरी और होटल शेयरों में पोजीशन बनती नजर आएगी। शुक्रवार को बाजार का मूड पॉजिटिव रहेगा और इस दौरान ब्यूटी और सिनेमा से संबंधित कंपनियों के शेयरों में तेजी देखने को मिल सकती है। दोस्तों, ये तो था इस हफ्ते के बाजार का स्टार कार्यक्रम। ये कार्यक्रम आपको कैसा लगता है, अपनी राय हमें ज़रूर भेजें। ये कार्यक्रम महज एक एस्ट्रो सलाह है। यदि आप निवेश करते हैं या आप इंट्राडे में ट्रेडिंग करते हैं तो किसी अच्छे निवेश सलाहकार की मदद जरूर लीजिए। शेयर के फंडामेंटल जरूर देखिए और साथ में ही शेयर का टेक्निकल चार्ट देखना ना भूलें। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।